मस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे न्यूज यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे जितने भी क्रम चारी है पैंसन वोगे उनके लिए दो जबरदस बड़े अपडेट निकल कर सामने आ रही हैं जिहां दोस्तों आज हम आपको इस बिम बताते है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरहन पहुंसके तो आए दोस्तों बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टाट करते हैं क्रम चारी की रिटार्मेंट उमर में बड़ोतरी पैंसन में होगा तगड़ा इजाफा जी हां दोस्तों इसमें बता जा रहा है कि पेम मोदी ने सरकारी क्राम चारे के जल्द ही बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं प्रदानमंत्री की आर्थिक सलाकार समेति की और से एक सुझाव जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि दोस्तों देश में लोगों की जो काम करने की उमर सीमा बढ़ाई जानी चाहिए इसके साथ ही प रिपोर्ट के नुसरा हम आपको बताते हैं कि सुझाव के तैत क्राम चारे को हर मईने कम से कम दो हजार उपे तक का पैंसन दिया जाना चाहिए आर्थिक सलागार समेति ने देश में सीनिर स्टेजन की शुरुक्षा के लिए बैतर वववस्ता करने की सिपारिस की है स्किल रिपोर्ट के नुसरा बताया जा रहाएगी दोस्तों अगर कामकाज उमर की बड़ोतरी को बड़ाना है तो इसके लिए सिवाने वर्ति की उमर को बड़ाने की सक्त जुरुरत है समाजिक सुरुक्षा परनाले पर दबावों को कम करने के लिए ऐसा क्या जा सकता है रिपो उसल विकास क्या जासके इसकी प्रियास में एसंगधित अक्षेतर दुर्दराज में रहने वाले लोग और रिफ्यूजियों प्रवासियों को भी सामिल किया गया जिसके पास ट्रेनिंग जो हासिल करने के साधन नहीं होते उनके लिए उनको ट्रेड होना जुलूडी है व व्यक्ति सेवा निवर्ति की कटेगरी में आएगा और 2019 में भारत की आपादी करीब 10 फिजदी या फिर 14 क्रोड लोग सिनियर स्टेजिन के कटेगरी में होंगे दोस्तों ये थी आज की मैं लेटेस अपडेट आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो